नमस्कार, Shabd Sanchi के समाचार बुलेटिन में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं हेडलाइन से। केंद्र सरकार ने स्टैंडिंग कमेटियों का किया गठन, कांग्रेस को मिली 4 समितियों की अध्यक्षता। बेंगलुरु मर्डर केस में आरोपी ने डायरी में लिखा उसके टॉर्चर से तंग आ चुका था। दिल्ली MCD इलेक्शन का आम आदमी पार्टी ने किया बहिष्कार। NCP नेता आव्हाड की पत्नी बोली लादेन की बायोग्राफी पढ़ें। DU छात्र संघ चुनाव के रिजल्ट पर हाईकोर्ट की रोक। जम्मू-कश्मीर में 7 ठिकानों पर nia की रेड। रियासी में बस पर हुए आतंकी हमले से जुड़ा मामला। वन विभाग में 38 IFS अफसरों के ट्रांसफर, भोपाल समेत 16 जिलों के DFO बदले गए। सीहोर जिले के इछावर में खेत में मिले 5 शावक, किसान बिल्ली समझकर घर ले आए। रीवा में वर्षों पुरानी जर्जर पानी की टंकी को गिराने के लिए किया गया ब्लास्ट। नेशनल वुशू चैंपियनशिप में सतना की गीतांजलि ने जीता गोल्ड मेडल। SEBI के अकाउंट्स की जांच करेगी पार्लियामेंट की कमेटी। बैंकिंग कार्मिक चयन संस्थान ने क्लर्क प्रारंभिक परीक्षा 2024 के परिणाम किए जारी। और सैमसंग के लगभग 1000 कर्मचारी वेतन संशोधन और ट्रेड यूनियन अधिकारों की मांग को लेकर हड़ताल पर। अब खबरें विस्तार से। मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल में साल 2024-25 के लिए 24 डिपार्टमेंटल पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी का गुरुवार देर रात गठन किया गया। हर समिति में राज्यसभा और लोकसभा दोनों के सदस्य शामिल हैं। हर कमेटी में 31 मेंबर्स होते हैं, जिसमें से 21 लोकसभा से और 10 राज्यसभा से चुने जाते हैं। इनका कार्यकाल एक साल से ज्यादा नहीं होता। कांग्रेस ने केंद्र सरकार से 6 स्टैंडिंग कमेटी की अध्यक्षता मांगी थी, लेकिन उसे 4 प्रमुख पैनलों की अध्यक्षता दी गई है। इसमें विदेश, शिक्षा, कृषि, ग्रामीण मामलों की समिति शामिल है। राहुल गांधी को रक्षा मामलों की समिति का सदस्य बनाया गया है। सोनिया गांधी का नाम किसी भी समिति में नहीं है। बीजेपी 11 समितियों की अध्यक्षता करेगी। बेंगलुरु में 29 साल की महालक्ष्मी के 59 टुकड़े करने वाले आरोपी मुक्तिरंजन राय का सुसाइड नोट सामने आया है। उसके शव के पास से डायरी मिली थी। उसमें उसने लिखा, उसने शादी के लिए राजी नहीं होने पर मेरे साथ कई बार मारपीट की थी। मैं उसके टॉर्चर से तंग आ चुका था, इसलिए उसे मार डाला। दिल्ली नगर निगम यानी MCD की स्टैंडिंग कमेटी की अंतिम खाली सीट के लिए शुक्रवार 27 सितंबर को मतदान हुआ।
ये इलेक्शन अतिरिक्त आयुक्त जितेंद्र यादव की मौजूदगी में हुआ। उन्हें मेयर और डिप्टी मेयर की अनुपस्थिति में पीठासीन अधिकारी बनाया गया है। आम आदमी पार्टी ने इस चुनाव में हिस्सा नहीं लिया। दरअसल दिल्ली की मेयर शैली ओबेरॉय ने ये इलेक्शन 5 अक्टूबर को कराने का आदेश दिया था, लेकिन एलजी सक्सेना ने उनका फैसला पलट दिया। गुरुवार देर रात तक चले सियासी ड्रामे के बाद एलजी वीके सक्सेना ने निगम कमिश्नर अश्विनी कुमार को शुक्रवार दोपहर एक बजे चुनाव कराने का निर्देश दिया था।
MCD के कानून में साफ साफ लिखा है कि कॉरपोरेशन का सिटिंग बुलाने की, सदन की सिटिंग बुलाने का अधिकार केवल और केवल मेयर को है और किसी को नहीं है। एलजी साहब नहीं बुला सकते, कमिश्नर नहीं बुला सकते, केवल और केवल मेयर सदन का वो बुला सकती हैं और मेयर उसकी, जब सदन होगा तो मेयर उसकी अध्यक्षता करेंगी। ये क्या है कि भाई एलजी साहब ने सदन बुला दिया और उसकी अध्यक्षता कोई ऑफिसर, कल को तो ये लोकसभा की अध्यक्षता कहेंगे कि होम सेक्रेटरी लोकसभा की अध्यक्षता करेगा। हम जनतंत्र में रहते हैं, हम डेमोक्रेसी में रहते हैं। दूसरा, कानून में लिखा है कि जब भी सदन बुलाया जाएगा बहत्तर घंटे का उसमें समय दिया जाएगा। कोई काउंसलर बाहर चला गया, कोई काउंसलर अवेलेबल नहीं है, सबको टाइम की जरूरत होती है। ये क्या रातों रात, तो इनकी नीयत में खोट नजर आ रहा है, कुछ ना कुछ गड़बड़ करने की इनकी साजिश नजर आ रही है, जिस वजह से ये ताबड़तोड़ ये लगे हुए हैं। अभी मेरे को पता चला है मेयर ने शायद चिट्ठी लिखी है कमिश्नर को, उन्होंने आज होने वाले चुनाव को गैर कानूनी और असंवैधानिक घोषित कर दिया है और कमिश्नर को कहा है कि आज का चुनाव ना कराया जाए।
नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी शरद चंद्र पवार यानी NCP एसपी के नेता जितेंद्र आव्हाड की पत्नी ऋचा आव्हाड ने पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की आतंकी ओसामा बिन लादेन की के साथ तुलना की है। ऋचा आव्हाड गुरुवार को ठाणे में एक कार्यक्रम में पहुंची थीं। वहां उन्होंने शिक्षा के महत्व पर भाषण में छात्रों से कहा कि सभी को लादेन की बायोग्राफी पढ़नी चाहिए ताकि वो समझ सकें कि वो आतंकी कैसे बना। दिल्ली यूनिवर्सिटी स्टूडेंट यूनियन के चुनाव के रिजल्ट जारी करने से दिल्ली हाई कोर्ट ने रोक लगा दी है। DU के कॉलेज में हाल ही में हुई चुनावी हिंसा को लेकर हाई कोर्ट में याचिका लगाई गई थी। इसमें कहा गया था कि चुनाव के दौरान पब्लिक प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया जाता है। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी nia ने शुक्रवार को जम्मू कश्मीर के दो जिलों राजौरी और रियासी में सात जगह छापा मारा है। जिन लोकेशन पर तलाशी जारी है वे हाइब्रिड आतंकवादियों और ओवरग्राउंड वर्कर्स से जुड़े हैं। ये छापेमारी 9 जून को रियासी में एक बस पर हुए आतंकी हमले से जुड़ी है। इस हमले में 9 तीर्थयात्रियों की मौत हो गई थी। बस रियासी के पौनी इलाके में शिवखोरी में कटरा जा रही थी।
रीवा जिले की त्योंथर तहसील के उसर गांव का मनीष यादव मस्कुलर डिस्ट्रॉफी नाम की अजीब बीमारी से पीड़ित है। मनीष एसडीएम ऑफिस परिसर में पिछले तीन दिन से अनशन पर हैं। उसका कहना है कि जब तक इलाज का आश्वासन नहीं मिल जाता तब तक आमरण अनशन जारी रहेगा। वहीं कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी ने पीड़ित से बात की और हर संभव मदद की बात कही है। पीड़ित का कहना है कि तत्कालीन सीएम शिवराज सिंह चौहान ने आश्वासन दिया था कि इलाज देश के किसी भी कोने में कराना पड़े या विदेश भी भेजना पड़ जाए तो उसकी जिम्मेदारी सरकार की है। बता दें कि मनीष को मिलाकर परिवार में नौ लोग हैं। इनमें से पांच लोग मस्कुलर डिस्ट्रॉफी की चपेट में हैं। इनमें तीन भाई, एक बहन और पिता बीमारी से पीड़ित हैं। त्योंथर एसडीएम एसके जैन ने मनीष से मुलाकात कर सरकार तक उनकी आवाज़ पहुंचाने का आश्वासन दिया है। मध्य प्रदेश के वन विभाग ने 38 IFS अफसरों के तबादले किए हैं। इनमें भोपाल सहित 16 जिलों के DFO बदले गए हैं। भोपाल के DFO आलोक पाठक का भी तबादला किया गया है। पाठक की जगह लोकप्रिय भारती को भोपाल का वन मंडलाधिकारी बनाया गया है। सीहोर जिले के इछावर तहसील क्षेत्र में एक खेत में पांच शावक मिले हैं। ग्रामीण इन्हें बिल्ली के बच्चे मान रहे थे। कुछ लोगों ने इनके साथ फोटो भी खिंचवाए, पर शावकों के व्यवहार और बनावट में अंतर देखकर गांव वालों ने फौरन वन विभाग को सूचना दी। लोगों ने बताया कि क्षेत्र में पंद्रह दिन पहले तेंदुए के फुटप्रिंट मिले थे। रीवा में सिरमौर चौराहे पर तानसेन कॉम्प्लेक्स के पीछे पुरानी जर्जर पानी की टंकी को गिराने के लिए ब्लास्ट किया गया, लेकिन वो पूरी तरह से धराशायी नहीं हुई। आधे में टंकी टिकी हुई है। शुक्रवार को नगर निगम की टीम टंकी गिराने के लिए पहुंची। इसके लिए आसपास का पूरा इलाका खाली करा दिया गया था और चारों ओर पुलिस का पहरा था। बेहद सुरक्षित तरीके से ब्लास्ट किया गया। सतना शहर की गीतांजलि ने गोल्ड मेडल जीतकर जिले को गौरवान्वित किया है। गीतांजलि ने देहरादून के महाराणा प्रताप स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में 21 से 26 सितंबर तक आयोजित 33वीं सीनियर नेशनल वुशू चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। राष्ट्रीय प्रतियोगिता में गीतांजलि की इस जीत ने सतना जिला सहित समूचे प्रदेश का नाम रोशन किया है। गीतांजलि त्रिपाठी दिल्ली में सशस्त्र सीमा बल में नौकरी कर रही हैं। गीतांजलि इसके पहले जॉर्जिया सहित अन्य देशों में भी मेडल जीत चुकी हैं। पार्लियामेंट की public accounts committee security exchange board of India यानी SEBI के अकाउंट्स की डिटेल्स जांच करेगी। कमेटी फाइनेंशियल ईयर 2023 और 2023-24 के sebi के अकाउंट्स का रिव्यू करेगी। ये पहली बार है कि पीएसी ने sebi के फाइनेंशियल परफॉर्मेंस की जांच की ज़रूरत महसूस की है। बैंकिंग कार्मिक चयन संस्थान ने आईबीपीएस आरआरबी क्लर्क प्रारंभिक परीक्षा 2024 के परिणाम जारी कर दिए गए हैं।
जिन उम्मीदवारों ने ऑफिस असिस्टेंट पद के लिए परीक्षा में भाग लिया था, वे आधिकारिक आईबीपीएस की वेबसाइट पर अपने स्कोर देख सकते हैं। देश के केंद्रीय श्रम मंत्री मनसुख मंडाविया ने तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के को पत्र लिखा है। स्टालिन ने उनसे श्री पेरम्बदूर में सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स के संयंत्र में चल रही श्रमिकों की हड़ताल का त्वरित समाधान लाने का आग्रह किया। कंपनी की यूनिट के लगभग 1000 कर्मचारी वेतन संशोधन और ट्रेड यूनियन अधिकारों की मांग को लेकर 9 सितंबर से विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। मौसम की बात करें तो मध्य प्रदेश में शुक्रवार को भी बारिश का दौर जारी रहा। इंदौर समेत सात से ज्यादा जिलों में तेज बरसात हुई। मंदसौर में मंडी में खुले में रखी किसानों की सोयाबीन की फसल खराब हो गई। प्रदेश में इंदौर के अलावा बड़वानी, टीकमगढ़, छिंदवाड़ा, कटनी, नर्मदापुरम, रीवा और ग्वालियर में भी पानी गिरा। अगले 24 घंटे में नौ जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। कल फिर मिलेंगे नई खबरों के साथ। जुड़े रहिए Shabd Sanchi से। स्वतंत्र और निष्पक्ष पत्रकारिता के लिए आप हमें सुपर थैंक्स भी दे सकते हैं। धन्यवाद।